चाइना के साथ डिस एंगेजमेंट एग्रिमेंट और कैनड़ा के साथ डिपलोमेटिक टसल के धोरान इंडिया कॉइटली अपनी फोर्थ इंडिजिनिस नुक्लियर पावर्ड बैलेस्टिक मिसाइल सेमरेल SSBN लाँच कर चुका है कॉइटली इसलिए क्योंकि हिंडोस्तान टाइम्स की एक रिपोर्ट में ये डिवलोमेंट 22 अक्तूबर को सामने आई है बट उसमें कहा गया है कि इसकी लाँचिंग लास्ट वीक 16 अक्तूबर को हुई थी अक्तूबर 15 को डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सेंग दौरा वेरी लोव फ्रिक्वेंसी रिडार नेवल स्टेशन को इनॉगरेट किया गया था सो उसके अगले ही दिन इस फोर्थ SSBN को लाँच किया गया इसका कोड नेम है S4 स्टार मतलब इसको ओफिशल नेम बाद में दिया जाएगा ये S4 क्लास सामरीन इंडिया की थर्ड SSBN आइनस अरिधमन की ही सिस्टर शिप है जो सेटलाइट इमेजिस में 2021 में सामने आई थी बट अभी आइनस अरिधमन की इंड़क्शन पेंडिंग है जो के रीसेंट रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग 2025 में होगी आगे बढ़ने से पहले बात करते हैं इंडिया की प्रीवियस नुक्लियर पावर्ड बैलेस्टिक मिसाइल समरीन्स की फर्स्ट है आईनस अरिधमन जिसको लाँच किया गया था 2009 में और कमिशनिंग हुई 2016 में दन सेकंड एसेस्बियन है आईनस अरिधाथ जिसको अभी हाल ही में अगस्ट में इंड़क्ट किया गया था थर्ड वन आइनस अरिधमन की कमिश्टिंग जैसे हमने बात की दोजार पच्चिस में एक्सपेक्टड है नाव आइनस अरिहंत को S2 क्लास में रखा गया है आइनस अरिघात है S3 क्लास और आइनस अरिधमन और ये 4th SSBN दोनो S4 क्लास में आती है और ये दोनो S4 क्लास SSBN अरिहंत क्लास समरीन्स आइनस अरिहंत और आइनस अरिधात का ही एक स्ट्रेच वरजिन है जो के लॉंगर रेंज नुकलियर टिप्ट बैलिस्टिक मिसाइल से लेस होंगी हालांके समरीन की स्पेसिफिकेशन्स क्लासी भाइड ही रहने वाली है आइनस अरिहंत और आइनस अरिधात में के 15 मिसाइल्स हैं जिनकी रेंज सिरफ साड़े 700 किलोमेटर्स तक की ही है जो इनकी नुकलियर स्ट्राइक कैपेबिलिटी को लिमिट करती है पाकिस्तान के साथ कॉन्फलिक्ट के केस में ये मिसाइल्स पाकिस्तान के बहुती लिमिटेड एरिया को ही टार्गेट कर पाएंगी बट 3500 किलोमेटर रेंज की के-4 मिसाइल ना सिरफ पूरे पाकिस्तान बलके चाइना के अंदरूनी इलाकों को भी कवर कर सकती है बताया जा रहा है कि ये 12 K-15 और 4 K-4 मिसाइल्स केरी करने में कैपिबल है लॉंगर रेंज मिसाइल्स के साथ साथ ये कोर्ड नेम्ट S-4 SSBN साइज में भी प्रीवियस सम्मरीन से बिगर है आयनस अरिहंत की लेंथ है करीब 110 मीटर्स और डिस्प्लेस्मेंट है 6000 टन्स बट 2021 में जब S-4 SSBN की सेटलेट इमेजिस सामने आई तो उस ताइम इसकी लोड वाटर लाइन मेजरमेंट में इसकी लेंथ 125 मीटर और डिस्प्लेस्मेंट 7000 टन्स बताई गए सो S-4 class समरींज आयनस अरिधमन और ये 4th unnamed SSBN प्रीवियस आयनस अरिहंत और आयनस अरिघाद का ही एक advanced variant है नुकलियर डेटरेंज व्यूपाइंट से बात करें तो कम से कम 3-4 नुकलियर पावर्ड बेलस्टिक मिसाइल समरींज का होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि नुकलियर डेटरेंज के लिए एक समरींज का हर टाइम 2400 घंटे पेट्रोलिंग पर होना जुरूरी होता है एक समरीं पोर्ड पर एक पेट्रोलिंग पर जा रही होगी और एक समरीं पेट्रोलिंग से वापिस आ रही होगी ब्रिटेन की sea nuclear deterrence की बात करें तो ब्रिटिश रॉयल नेवी ने पिछले 50 साल से लगातार अपनी sea deterrence को मेंटेन रखा है और अब ब्रिटिश रॉयल नेवी 53rd year में एंटर कर चुकी है to maintain its longest sustaining military operation देखा जाए तो country की nuclear triad मतलब air, land और sea nuclear capabilities में से ballistic missile submarines most survivable weapons हैं क्योंकि submarines oceans की depths में लंबे समय तक बिना surface पर आए और enemy warships के radar पर बिना detect हुए surveillance रखने में capable होती हैं सो चाहे इस S4 SSBN की launching काफी quiet रही हो बट इसका strategic impact बहुत ही significant होगा 1998 में first SSBN INS Arihant की steel cutting के बाद आज इंडिया के पास चार operational SSBN हैं थर्ड की commissioning जैसे हमने पहले बात की कि 2025 में expected है and then later on this fourth one S4 class SSBN के बाद इंडिया का more advanced और larger submarines build करने का भी plan है जिसको हम S5 class कह सकते हैं इसके लावा Indian Navy रशिया से Aquila class nuclear powered attack submarine भी acquire कर रही है that is INS Chakra 3 जिसकी delivery already delay हो चुकी है originally INS Chakra की delivery 2025 में होनी थी बट Russia-Ukraine conflict की वज़े से इसको अब 2028 में deliver किया जाएगा जाएगा जाएगा